मेरे साथी, आपको पता है और हमें भी पता है और यहां तक कि पूरा यूपी को पता है कि Up Polytechnic का Result आ चुका है, लेकिन Result आने से ना मेरे दोस्त हमारा दिल और दिमाग में ना और आग की तरह तूफान आ चुका है। दोनों जगह टेंशन ही टेंशन भर चुका है। मेरे साथी, मैं आपके अंदर की पूरी सवालों का ना एक जवाब लेकर के आया हूं ये दो चिट्ठियां में। और ये दो ऐसे चिट्ठी है मेरे दोस्त जो आपके अंधकार की दुनिया को ना प्रकाश की दुनिया में ये भेजेगा। क्योंकि मेरे दोस्त आपको पता है कि मैं दो दिन से कोई वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था, क्योंकि मैं सर घूमने के लिए निकल गया हुआ था। क्योंकि सर आपको पता है कि तीन से चार पांच महीना आपकी क्लासेस मैंने लिया, कहीं पे मुझे कोई बैठना था नहीं, लगातार मैं सर डिप्रेशन में चला जा रहा था आप सबके प्रति, ठीक है। तो फिर मैंने सोचा सर कहीं निकला नहीं हूं, तो मैंने किसी सफर की दुनिया में चला गया था दो दिन के लिए, मैंने घूम लिया। जैसे मुझे पता चला Result आने वाला था तो मैंने सर बीते रात ही मैंने आप सबके बीच आ गया था। अभी मैंने सो करके उठा हूं और अभी मैं पांच सौ से ज्यादा बच्चों का मैंने Result देखा हूं, जिससे मुझे एक चीज का अनुभव मिला है और ये परिवार से आपको टॉपर भी निकला है। अभी सबसे परिचय करवाएंगे। अभी तो सर बंदा शुरू ही हुआ है, अभी तो ये तूफान की तरह लहकेगा। क्योंकि मेरे दोस्त पता है मैंने एक उम्मीद लेकर के बैठा था, टॉपर Rank दस के अंदर आया है। मैं आपको सबसे मिलाऊंगा, सबको दिखाऊंगा, सबसे बातें करवाऊंगा। पहले सर आते हैं हम आपकी समस्या की तरफ, ठीक है। अगर आप इस परिवार में पहली बार आए हैं तो शिद्दत और प्यार और मोहब्बत के साथ इस परिवार को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। Counseling कहां करना है, कैसे करना है, किनको किस राउंड में Counseling करना है, वो तमाम बातें हम आपको बताएंगे। सो ठीक है, आना कहता है पचास हजार Rank तक फिक्स है कॉलेज का, ये सही बात है। ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा, जरा आप मेरे तरफ आना मेरे दोस्त, ठीक है। कि मेरे दोस्त पता है मैंने सर ये दो दिन से उस फोन को मैं बंद कर रखा हूं, स्टाफ भी चला गया था छुट्टी में। सर मैंने कहा क्या होगा अब, फिर मेरे दोस्त आपके लिए मैंने आज से फिर तैयार हो गया हूं, ठीक है। सर आ जाना। देखो हमारी चार सबसे बड़ी मोटिव है, कितना नंबर से कितना Rank तक गया है, उसके बाद फिक्स Rank क्या है सरकारी कॉलेज के लिए, उसके बाद टोटल गवर्नमेंट कॉलेज का कहां है और किस कॉलेज का कितना कट ऑफ जाएगा, गर्ल्स के लिए कितना सेफ स्कोर है, किस कैटेगरी का कितना स्कोर है, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए, एससी के लिए, एसटी के लिए, वो तमाम बातें हम करेंगे। सो ठीक है, सबसे पहले मैं आपका आता हूं नंबर की तरफ। देखो देखो सर मैंने आपको क्या कहा था कि आपका पेपर जो होता है ना सर वो सौ क्वेश्चन रहता है। मैंने क्या कहा, आपका जो एग्जाम होता है वो कितना प्रश्न का एग्जाम होता है, आपका एग्जाम होता है सौ प्रश्न का, जबकि टोटल मार्क्स कितना रहता है सर, आ जाना, एक क्वेश्चन चार मार्क्स का रहता है, तो सौ गुने चार कितना हो जाएगा, चार सौ नंबर का आपका पेपर होता है। आपका पेपर कितना नंबर का होता है मेरे दोस्त, ये चार सौ नंबर का जो है ना वो आपका पेपर होता है सर, ठीक है। हाँ, ये चार सौ नंबर का आपका पेपर होता है।
अब यहां पे आइएगा, अगर जिन बंदा का ना 350 नंबर है, मैंने क्या कहा सर, मैंने कहा जिन बंदा का ये आपको मार्क्स है सर, ठीक है, हाँ आ जाइएगा, जिस बंदा का 350 मार्क्स है ना, उनका जो रैंक कार्ड आया है वो पता है क्या, वो 250 रैंक के अंदर आया है। 250 उनका जो रैंक है, उनका जो रैंक है वो कितना है, 250 के अंदर रैंक आया है सर, ठीक है, हाँ अंदर आ, अंदर रैंक आया है, अंदर रैंक आया है। मैंने क्या कहा, जिन बंदा का 350, 350 प्लस, मैंने क्या कहा सर, जिन बंदा का 350 प्लस नंबर आया है उनका रैंक जो है वो 250 के अंदर रैंक गया है। मैंने सर लगभग 1500 से प्लस बच्चों को मैंने पहले रैंक कार्ड देखा, ठीक है, हाँ, उसके बाद मैंने आपके पास विश्लेषण करके आया हूं सर, ठीक है, हाँ हाँ ना, जिनका 300 नंबर से 300 नंबर से 350 नंबर के अंदर आया है, अंदर मार्क्स है, ठीक है, हाँ, इससे अंदर मार्क्स है ना, उनका रैंक कार्ड जो गया है मेरे दोस्त वो पता है 250 से आ, 2000 के अंदर रैंक गया है, हाँ अंदर रैंक है, ठीक है, 2000 के क्या है, 2000, 2000 के अंदर रैंक है सर, ठीक है, हाँ 2000 के क्या है, अंदर रैंक है। जिनका भी आ, कितना आ, 250 से 350 नंबर के अंदर मार्क्स है, उनका रैंक जो है मेरे दोस्त वो हमारा 2000 से 2000 से लगभग आपको सर 7000 के अंदर रैंक गया है, 7000 के अंदर रैंक गया है सर, ठीक है, हाँ अंदर रैंक आया है। जिनका भी मार्क्स आपको आ, कितना 200 नंबर से 300 नंबर के बीच आया है, आइएगा, जिनका भी नंबर आपको 200, 250 से 300 करो ना, 250 से 300 करो सर, ठीक है, हाँ, जिनका भी 200 से 250 के बीच आया है नंबर, उनका जो उनका जो मार्क्स अंदर रैंक गया है वो आपको 7000 से 7000 से लगभग 25 से 30 हजार के अंदर रैंक आया सर, ठीक है, हाँ मैंने क्या कहा सर, जिनका भी नंबर जिनका भी नंबर 200 से लगभग 250 नंबर के बीच है, 200 मतलब कहने का मतलब 50 क्वेश्चन, जिनका 50 क्वेश्चन सही था उनका कितना हो जाएगा, 200 नंबर हो जाएगा। तो जिनका भी 50 क्वेश्चन लगभग सही है उनका 7000 से 30000 के अंदर रैंक गया है, ठीक है, हाँ 200 मार्क्स से लेकर के 250 मार्क्स तक में, क्योंकि सर देखो ये 40 और ये 50 के अंदर ना बहुत सारा बच्चा का रैंक है सर, हाँ तो 40 और 50 क्वेश्चन सही करने वाले बहुत सारा बच्चा है, एक क्वेश्चन सही होगा आपको मिलेगा 4 नंबर, ठीक है। तो जिनका रैंक 200, जिनका 200 नंबर है सही है, 250 और 200 के सही है, उनका 7000 से 30000 के अंदर रैंक गया है यूआर में।
आइएगा, जिनका भी 150 है और 200 200 मार्क्स के अंदर है, उनका रैंक लगभग तीस हजार से लाखों तक में गया। मैंने क्या कहा सर, उनका रैंक जो है, उनका रैंक जो है मेरे दोस्त वो तीस हजार से एक लाख तक में भी रैंक गया है। अब हम एक बात आपसे पूछना चाहता हूं, जरा मैं नहीं बताऊंगा सर, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जरा बता दो, संदीप कुमार आपको चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था कि नहीं सेफ स्कोर है पचास नंबर का, सॉरी पचास क्वेश्चन है, जिनका भी पचास क्वेश्चन सही है सौ में, उनका सेफ स्कोर है। मैंने बता रहा था कि नहीं बता रहा था? मैं चिल्ला चिल्ला के बता रहा था कि नहीं बता रहे थे? जरा बता मेरे दोस्त, बता रहे थे ना? आप इस बात को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। अगर मैं अपने मुंह से बोलूंगा ना मेरे दोस्त अपनी तारीफ तो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है सर। हाँ, और सभी टॉपर से मैं आपको मिलवाऊंगा, सभी टॉपर को मेरे दोस्त मेरी तरफ से जो प्राइज वितरण होगा ना वो सबको दूंगा, ठीक है सर। हाँ, क्योंकि मेरे दोस्त मैं जो बोलता हूं वही करता हूं, मुझे फेंकने के मेरे अंदर कोई आकत नहीं, ताकत नहीं है सर। मैं, मैं एक चीज कहता हूं मेरे दोस्त, मैं अपनी मेहनत पे भरोसा करता हूं और आप सब पे मैं उम्मीद करता हूं और विश्वास करता हूं, ठीक है सर। आ जाना। जिस प्रकार से मेरे दोस्त झारखंड में छठा रैंक, उत्तराखंड में चार रैंक, बिहार और यूपी झांकी था, आज यूपी की झांकी आ चुकी है सर, ठीक है। हाँ आना। और देखो पचास क्वेश्चन का मतलब कितना, दो सौ नंबर। मैंने क्या कहा था कि दो सौ नंबर हमारा सेफ स्कोर है। यहां तक का क्या है, यहां तक का सेफ स्कोर है सर। मैंने आपको क्या कहा था, जिनका भी दो सौ नंबर है मेरे दोस्त वो हमारा सेफ स्कोर में है, उसको कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आ जाना। क्योंकि आपको एक बात पता है, ये बात आपको पता है मेरे दोस्त, टोटल गवर्नमेंट कॉलेज यूपी में टोटल गवर्नमेंट कॉलेज पता है कितना, उनचास से पचास गो है टोटल गवर्नमेंट कॉलेज। लगभग मैं आपको शायद उनचास गो या पचास, एक सौ, सॉरी, एक सौ उनचास, एक, एक सौ उनचास से लेकर के एक सौ पचास गो है लगभग, एक सौ उनचास, एक सौ पचास में ऐसा ही लगभग है, एक सौ उनचास या एक सौ पचास है टोटल गवर्नमेंट कॉलेज। हाँ, क्या हुआ, एक सौ उनचास गो है या एक सौ पचास गो, ऐसा ही टोटल गवर्नमेंट कॉलेज यूपी में है सर, ठीक है। हाँ, ये आपको गवर्नमेंट कॉलेज की लिस्ट है, टोटल एक सौ पचास या एक सौ उनचास गवर्नमेंट कॉलेज Polytechnic यूपी में, जो कि आपको बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए है। इतना जो कॉलेज है वो बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए सर, ठीक है। हाँ, ये बॉयज और गर्ल्स किसके लिए, बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए। स्पेशल, स्पेशल गर्ल्स के लिए जो है ना, स्पेशल जो गर्ल्स के लिए कॉलेज है वो आपको दस गो कॉलेज है यूपी में। जैसे लखनऊ हो गया, लखनऊ में एगो जस्ट बॉयज और गर्ल्स के बगल में एगो गर्ल्स कॉलेज स्पेशल है, ठीक है। तो स्पेशल बॉयज और गर्ल्स का जो कॉलेज है यूपी में वो लगभग आपको दस कॉलेज है बॉयज और गर्ल्स के लिए। सॉरी, स्पेशल गर्ल्स के लिए कितना कॉलेज है, ये स्पेशल गर्ल्स के लिए कॉलेज दस गो यूपी में, ठीक है। और बॉयज और गर्ल्स के लिए कितना, एक सौ उनचास या एक सौ पचास है, उसी में एगो दस गो ये कटेगा, ये टोटल कॉलेज है, ठीक है। हाँ, ये टोटल कॉलेज है, ठीक है। हाँ, इसमें दस घटा देंगे तो बॉयज और गर्ल्स के लिए कितना बचेगा, मानो ना एक सौ चालीस कॉलेज है। एक सौ चालीस जो है वो बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए है, लेकिन दस को जो है वो किसके लिए है, स्पेशल गर्ल्स के लिए है। मैंने क्या कहा, टोटल एक सौ या 150 को कॉलेज है Polytechnic यूपी में, जिसमें स्पेशल स्पेशल गर्ल्स के लिए 10 गो है, बॉयज और गर्ल्स दोनों मिलाकर के लगभग 40 गो है, ठीक है। मतलब ये मतलब जो स्पेशल बॉयज और गर्ल्स के लिए, और ये स्पेशल गर्ल्स के लिए, इसमें बॉयज और गर्ल्स दोनों एडमिशन ले सकते हैं सर, ठीक है। हाँ अब आना, अब जरा मेरे तफाना सर, ठीक है। मैंने आपको क्या कहा रहा था, सेफ स्कोर हमारा 200 नंबर है, मैंने आपको पहले ही कहा था ये सेफ स्कोर है। सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल इतना अगर आपका सही है तो वो गारंटी है। बट Counseling में आपको तीन बातें आपको दिल में रखना होगा, ये बातें मैं आपको यहां बताऊंगा, अभी तनी सुनना सर, ठीक है। पहले बताओ यहां तक मैं किसी को दिक्कत, परेशानी, तकलीफ, दर्द नहीं ना मेरे यारो, तो मारो कमेंट बॉक्स में सर कमेंट करके और लाइक करके बता दो मेरे दोस्त कि सच्चाई कभी झुक नहीं सकता कुछ लोगों को भौंकने से। <laughs> Thank you sir, love भी बहुत बहुत धन्यवाद सर, ठीक है। आप सबको मैं देखता हूं ना तो हम पावर में आ जाते हैं, पता नहीं क्यों। <laughs> आना सर, यहां तक किसी को दिक्कत नहीं ना है। अब आइएगा सर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे समस्या गर्ल्स और बॉयज के लिए सर, ठीक है। हाँ अच्छा आ जाओ, देखो सर यहाँ पे इस महीना अगर मैं आपको एक बात बताऊं, यहाँ पे पता है क्या कि यहाँ पे अगर मैं एक बात बताऊं सर, आपको देख लेना, ये अगर जनरल का स्कोर मैं बताऊंगा ना, जनरल हो गया आज ना, ओबीसी हो गया, ठीक है, हाँ हमारा एससी हो गया, एसटी हो गया, ठीक है, हाँ और वगैरह वगैरह है। देखो सर यहाँ पे समझना, जिनका भी ना मेरे दोस्त सेफ स्कोर एकदम देखो, जिनका भी आपको पता है 250 नंबर से प्लस है, 200 नंबर से प्लस अगर आप जनरल से भी है ना, और 250 नंबर अगर आपका आया हुआ है तो फिर आपको कोई कॉलेज नहीं काटेगा। हाँ लेकिन इस बात को याद रखना, जिनको चाहिए टॉप 10 कॉलेज में एडमिशन ना, तो अगर आपका लगभग 250 से लगभग आपको 300 नंबर के बीच में है ना, तो आपको टॉप कॉलेज मिलेगा यूपी का। हाँ अगर आपका 250 से लेकर के आपको 300 नंबर के बीच में तो टॉप कॉलेज मिलेगा। देखो 250 और 300 के बीच में मतलब 7000 के अंदर आपका Rank है, और 7000 के अंदर Rank है अगर मतलब पता, समझ रहा है आप रे, यूपी के टॉप कॉलेज में आप जाओगे, कोई किसी का किसी में हिम्मत नहीं है कि आपको टॉप कॉलेज से कोई रोक देगा। इस बात को दिल में रखना। और ये बात है मेरे दोस्त, मैं तब तक बोलूंगा जब तक आपको कॉलेज मिल नहीं जाए, क्योंकि मेरे दोस्त जब Result, जिस दिन एग्जाम खत्म हुआ था, मैंने उसके 5 दिन बाद मैंने वीडियो बनाया। मुझे सर रोज 10 वीडियो डालने की आदत नहीं है, मैं नहीं चाहता हूं आपको परेशान करना, मैं आपके दिमाग को झराना नहीं चाहता हूं। इस बात को आप समझिएगा। हम अगर हमें अपना फायदा देखना होता ना, तो रोज मैं आपके लिए 10 वीडियो बनाता और उसमें आपको झरा पुझरा करके एकदम घुलटा पुलटा करके मैं आपको अपने पास रखता, लेकिन मुझे नहीं करनी मेरे दोस्त। मैं आज भी वही बात बोलूंगा जो मैंने कल बोल रहा था, ठीक है। हाँ जिनका भी इतना है मेरे दोस्त वो सेफ स्कोर में है, ठीक है। सेफ स्कोर क्या है मेरे दोस्त, देखो जिनका 250 और तीन सौ पच-, अ, 300 नंबर के बीच है ना, वो एकदम यूपी के टॉप 10 कॉलेज में उसका एडमिशन होगा। इस बात को दिल में रखिएगा। आइएगा किस कॉलेज का कट ऑफ कितना जाएगा उस पर मैं आपको एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। टोटल 150 कॉलेज का मैं आपको स्पेशल वीडियो बनाऊंगा, किस कॉलेज का कितना कट ऑफ जाएगा। इस वीडियो के बाद मैं उसी का वीडियो डालूंगा, ठीक है सर। यहां तक जाना कोई दिक्कत नहीं। जिनका भी 250 या 200 के लगभग सही है उनको मिल जाएगा। देखो जो विकलांग है।
आ, जिनके पिताजी जॉब करते हैं सैनिक में, उनको आरक्षण मिलता है, ठीक है। तो उन लोग अगर सर्टिफिकेट लगाए हुए हैं तो अगर आपको 80 को 80 को 80 नंबर भी आपको आया हुआ है विकलांग वाले के लिए तो भी आपको कॉलेज मिल जाएगा। 100 नंबर के अंदर में विकलांग वाले के लिए तब भी कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। इस बात को दिल में रखना, डीक्यू कोटा से, ठीक है। हाँ अब आ जाओ, जब इसका इतना है सर तो इसका हो जाएगा कितना, 200 लगभग इसका भी हो जाएगा, ठीक है। हाँ एससी भी वही अनुसार से, ठीक है। तो जिनका भी है मेरे दोस्त आप उस अनुसार से मिल लो। जैसे अगर इसको हम अगर 200 प्लस रखते हैं, ऐसे ओ जिनका 200 प्लस है वो तो कहीं भी ले लेगा, जनरल से भी लड़ लेगा, ओबीसी से भी लड़ लेगा, ठीक है। एससी बस उससे कम मान लो, एसटी में उससे कम आ जाओ, ठीक है। हाँ अब हमारी मेन सबसे बड़ी मोटिव आ गई मेरे दोस्त कि सर हमें Counseling कैसे करनी है। देखो सही बात आपको पता होगा, बिहार वाले कान खोल के सुन लीजिएगा, पता है क्या, आपका Counseling फोर्थ राउंड से होगा, बिहार वाला आपका Counseling थर्ड राउंड तक नहीं होगा, फोर्थ राउंड से होगा, ठीक है। इसलिए आप अभी नहीं अकबकाइएगा, ठीक है। यूपी वाले Counseling आपको 2 से 3 बार आपका भी होगा, तो आपका भी Counseling होगा, ठीक है। तो जो भी फर्स्ट राउंड में Counseling करेगा मेरे दोस्त, या कभी भी Counseling करिएगा, तो सबसे पहले ना आप अपना Rank कार्ड देखिएगा और टोटल कॉलेज का कट ऑफ देख लीजिएगा। ऐसा नहीं कि आपका Rank है बीस हजार और एक नंबर में डाल दिए लखनऊ, चल ले बे। हाँ सर लक देखो आपका Rank के अंदर आपकी कौन सी औकात वाला कॉलेज है उस अनुसार से Counseling करना, ठीक है। मतलब अगर आपका Rank है पांच हजार तो आपको किस कॉलेज का कट ऑफ पांच हजार तक जाता है, किस ब्रांच का कट ऑफ पांच हजार तक जाता है, सिविल का ब्रांच कट ऑफ कितना जाता है। और एक बात और है, जिनका इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल चाहिए, अगर आप इस Rank तक में आते हैं तो आपको कंफर्म है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल। हाँ अगर बीस हजार के अंदर, ऐसे तीस हजार तक, तीस हजार में थोड़ा सा दिक्कत है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल में, लेकिन अगर बीस हजार के अंदर है, तीस हजार तक में भी है ना मेरे दोस्त, तो आपको इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल मिलेगा, इस बात को दिल में रखिएगा। हाँ लेकिन अगर आपका Rank तीस हजार के अंदर है तो ठीक है, हम आपको कॉलेज का cut off wise, rank wise हम आपको एक स्पेशल वीडियो बना करके हम आपके बीच लाएंगे, किस कॉलेज का कट ऑफ कितना जाएगा सिविल में, इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में, वो वीडियो का आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। आपकी परेशानी जो है मेरे दोस्त वहीं खत्म हो जाएगी। अब आता है मेन Counseling का मुद्दा सर, ठीक है। देखो हाँ आ जाना, देखो सर यहां पे Counseling का मेन सबसे बड़ा फोकस होता है ना मेरे दोस्त, आ जाना। अब आपके पास जो होने का था वो आपके साथ हो चुका है, अब आपको सर Counseling पे फोकस करना है, ठीक है। Counseling के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अभी Counseling शुरू होने में टाइम है, Counseling शुरू होने से पहले आप ना सभी कॉलेज का कट ऑफ देख लीजिएगा, आपके Rank के अनुसार किस कॉलेज का कट ऑफ जाता है, सेकेंड राउंड में किस कॉलेज का कट ऑफ जाता है, थर्ड राउंड में किस कॉलेज का कितना कट ऑफ जाता है, फर्स्ट राउंड में किस कॉलेज का कट ऑफ कितना जाता है, ये बात जान लीजिएगा। और जो जो आपके Rank के अनुसार मैच करता है उसको Counseling के टाइम ना एक नंबर पे रखना।
ठीक है, वो आपको हम डिटेल वाला वीडियो बना करके डाल देंगे। लेकिन सर हमने सोचा है कि जिनको Counseling करने में प्रॉब्लम होता है, जिनको Counseling करने में प्रॉब्लम हो रहा है, क्योंकि आपको पता है ये संस्था जो है ना मेरे दोस्त, आपको S K Science Classes जो है, जब यूट्यूब पे कोई Counseling नहीं करता था ना, तब ये संदीप कुमार करता था। पता है बच्चों को बड़ा परेशानी होता था, बीस हजार वालों को मिल गया गाजियाबाद फलनाबाद, और दस हजार वालों को गाजियाबाद नहीं मिल पाता था, तो सब Counseling में प्रॉब्लम होता है। और आज नहीं सर, 2021 से ये परिवार Counseling कर रहा है। सबसे पहले आप इस बात को ना यूट्यूब पे खंगार करके देख लीजिएगा, यूट्यूब पे ना मेरे दोस्त सर्च करके देख लीजिएगा Counseling सबसे पहले किसने शुरू किया था। क्योंकि मेरे दोस्त मैं पता है पैसा कमाने नहीं आया मेरे साथी, मैं आपके ना दिल की दर्द को समझने आया हूं। मेरे दोस्त मैं कितना मेहनत से पढ़ाता हूं ना, इस बात को मैं फील करता हूं। और इतना मेहनत से पढ़ाने के बावजूद आप अगर कॉलेज तक नहीं पहुंच पाओगे ना मेरे दोस्त, तो आपसे पहले ना मुझे दर्द होगी दिल में। इस बात को समझना मेरे साथी। इसलिए मैं आपको ना सारे बच्चा का तो Counseling मैं नहीं कर सकता हूं, इसको देखो सारा बच्चा का Counseling हमसे हो भी नहीं पाएगा। इसलिए मैं आपको टिप्स और ट्रिक जो है ना, मैं आपको यूट्यूब पे भी अपलोड कर दूंगा, ठीक है। हाँ, लेकिन टॉप सोच रहे हैं ना हंड्रेड बच्चा, मतलब हंड्रेड नहीं, सोच रहे हैं कि पांच सौ से एक हजार बच्चा का Counseling जो है वो हमारे यहां से पॉसिबल है, तो उतना बच्चा का हम Counseling कर सकते हैं, ठीक है। जिसके लिए ना मेरे दोस्त, मैं देखो ऐसे मैं एक चीज कहूंगा, आप अगर Counseling नहीं भी करवाओगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है सर, हम आपको बता देंगे यूट्यूब पे, क्योंकि अब हमारे पास इतनी क्षमता नहीं रहा है कि मैं सारे बच्चे का Counseling कर दूं, ठीक है। हाँ, इसलिए सर ठीक है, इसलिए आप समझना, मैं आपको सब कुछ बता दूंगा किस कॉलेज का कट ऑफ कितना जाएगा, कैसे जाएगा, नहीं जाएगा, वो चीज आप यूट्यूब पे देख लीजिएगा और उसी अनुसार से आप Counseling करते चले जाइएगा, ठीक है। जब Counseling शुरू होगा तब, अभी शुरू नहीं हुआ है, शुरू होगा मैं आपको वीडियो बना दूंगा और सबसे पहले मैं कट ऑफ वाला वीडियो बना दूंगा, ठीक है। लेकिन लगता है जिनको नहीं करवाना ही है तो मात्र लगभग लगभग ज्यादा तो नहीं सर, लगभग हम पाँच सौ से अंदर बच्चा का Counseling करूंगा, ज्यादा का नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। इसलिए आप लोग माफ करना, लेकिन मैं सबको बता दूंगा कि Counseling कैसे कैसे करना है, ठीक है। इसके लिए मैं आपको एक नंबर देता हूं, ठीक है, बहत्तर पंचानवे जीरो सैंतालीस तैतीस सात सर, ठीक है। इसके लिए आपको पता है क्या करना पड़ेगा, आपको इस नंबर पे ना अपना Rank कार्ड भेजना होगा, ठीक है। हाँ, Rank कार्ड, ठीक है सर। और एक बात और, और जिनका जो मेरे यहां से पढ़ा था, जिनका Rank अगर एक से लेकर के सर Rank एक से लेकर के हमारा पांच सौ के अंदर Rank आया है ना, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भेज देना, या फिर ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, या फिर हमारा इंस्टाग्राम आईडी पे आप मैसेज कर देना अपना Rank कार्ड, ठीक है। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है संदीप आ जाना, हाइफेन अठारह बयालीस जीरो, ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, इस पर जरूर आप मैसेज करना अपना Rank का, ठीक है। क्योंकि सर मेरे पास कोई स्पेशल फोन नहीं रहता है, मैं अपना फोन नंबर किसी को नहीं देता हूं, ठीक है, इसलिए ये हमारी टीम का नंबर है, आप इसी पे कॉल करना। एक और नंबर मैं दे देता हूं अपना टीम का नंबर, वो दोनों नंबर पे आप कॉल कर सकते हो, सुबह नौ से रात नौ तक, ठीक है। हाँ, ऐसे इस पर मैसेज करोगे तो हमसे बात होगा, ठीक है, इंस्टाग्राम पे, तो इंस्टाग्राम आईडी को मेरा फॉलो कर सकते हो, ठीक है। आ जाना, एक और नंबर दिया, आप उस पर भी कॉल कर सकते हो, लेकिन ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप नंबर मेरा यही है सर, ठीक है। हाँ, व्हाट्सअप एंड कॉलिंग नंबर, एक और नंबर है जिस पर व्हाट्सअप नहीं होगा, व्हाट्सअप नंबर सिर्फ और सिर्फ यही है सर, ठीक है। हाँ, लेकिन वो दो नंबर में से किसी पे कॉल कर सकते हो, ठीक है। बाकी किसी प्रकार की परेशानी तो आप समझ सकते हो, Counseling हमसे करवाना है तो आपको व्हाट्सएप पे बता दिया जाएगा कि मिनिमम चार्ज लिया जाएगा। अगर दो सौ रुपया का चलान कटता है, दो सौ रुपया शायद चलान कटता है दो सौ का Counseling में, तो आपसे सौ पचास ज्यादा लिया जाएगा, और क्या किया जाएगा, ठीक है। हाँ, बस उससे ज्यादा नहीं लेंगे, क्योंकि सर मैं खुद काउंसलर को रखे हुए सर, ठीक है। हाँ, इसलिए मैं आप सभी बच्चा Counseling मत करवाइएगा, मैं आपको यूट्यूब पे बता दूंगा, लेकिन खास करके बिहार वाले आप जरूर करा लेना, ठीक है। हाँ, क्योंकि सर आपको परेशानी होगा यूपी का Counseling करने में, ठीक है। लेकिन जिनको कॉलेज की कटअप जानकारी नहीं है तो आपको करवा सकते हो, लेकिन मैं आपको यूट्यूब पे बता दूंगा कॉलेज की कटअप का लिस्ट, ठीक है। तहे दिल से शुक्रिया मेरे साथी, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आप सबके बीच हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को दिल से thank you और लव you.